हेलो एब्रीवन वेल्कम टू स्मार्टे जोन आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं राजस्थान फॉरेस्ट गार्ड एंड फॉरेस्टर की वेकेंसी चु निकालेगी है उसके बारे मैं आपके बता हुए क्या इसमें आपका एक्जाम पैटर्ण रहेगा क्या सेल बाल लगुए इसमें ऐनलाइं आपको वेल्कम करना है यहां पर कुछ इंपोज ऐतो आपको बतायागिया है कि अपसें ओक तक आप्लाइ कर सकते हो ति यहां पहीं उसके लिए यहां पास एपको पर इस लिन्क पे जाना है यहीं की वेबसाइट भीर डिब अगर आपके पास SSO ID नहीं है तो आपको क्या करना है SSO ID अगर आपके पास नहीं है तो आपको सबसे पहले SSO ID बनानी पड़ेगी SSO ID बनाने के लिए आपको इस website का जो है वो यूज करना है कैसे आपको बनाना है step by step मैंने इसके उपर एक वीडियो अरड़ी बना रखी है आप आई बटन पर क्लिक करोगे आप उस वीडियो को देख सकते हो कि इस तरीके से आप SSO ID क्रिएट कर सकते हो उसके बाद यहां पर बात कर लेते हैं SSO ID के बाद आपको क्या करना है SSO ID वनाने के बाद आपको सिंपली इस website पर जाना है और यहां पर आपको अपलाई कर लेना है login करने के बाद तो इसी तरीके से आप इसमें apply कर पाओगे अब बात कर लेते हैं यहां पर सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा औ चालती हम terrorism आपको डखनी को मिल जाएगा उस नोटिफ्लिकेशन में एल्दिपेसल से लोटाइस अब करेंगे ईक्लक कार्वाइब साओगे श्रॉत लगए निर वेक्वेट करने नास्मेंद और अर्फिर के ख़ी तेस्ट नि你好 कि उसन्हाद पाऊएगे उसमें आपके general study पूछे जाएंगे 60 minute का आपका यहाँ पर duration रहेगा number of questions की बात करें तो 50 number of questions रहेंगे 50 marks के लिए general aptitude आप से पूछे जाएंगे 50 questions रहेंगे 50 marks के लिए यानि कि total number of questions 100 रहेंगे 100 marks का यहाँ पर आपका exam होने वाला है आपका जो यहाँ पर forest guard का exam होगा वो objective type का होगा multiple choice के आपके questions रहेंगे एक घंडे का आपको duration दिया जाएगा 100 minute का questions रहेंगा यहाँ पर कोई भी negative marking आपका नहीं रहने वाला है यहाँ पर देख सकते हो कोई भी negative marking नहीं रहेगा और यहाँ पर जो आपका exam होगा वो Hindi language भी conduct कराया जाएगा बात करें इसकी syllabus की तो यहाँ पर देख सकते हो general study के लिए forest guard की और forested की यहाँ पर अलग-अलग syllabus इस PDF में आपको देखने को मिल जाएगी तो आपको simplest PDF को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करके यहाँ से अपना syllabus जो है वो चेक कर लेना है forest guard के लिए आप देख सकते हो general study का syllabus आपको ऊपर में देख रहा हो और current events जोग्राफी बगेरा हो गया तो यह सब यहाँ पर रहेंगे एटी सी यहाँ पर आप देख सकते हो और यहाँ पर जो forest guard की general aptitude की syllabus उसमें आपके mathematics रहेंगे number system profit and losses ratio and proportional इसी तरीके से यहाँ पर आपको टॉपिक स्वेव चेक कर लेना है उसके बाद है बात करें फोरेश्टर के लिए तो फोरेश्टर के लिए भी आपका syllabus यहीं रहेगा बस थो असका लेवल जो है वह आपका हाई हो जाएगा तो जैसे ही इसके official notification आएगी मैं आपको इसके official notification से कराऊंगी तो अभी इसके official website पे syllabus के बारे में कुछ आपको नहीं दिया गया है तो अगर आप इसमें apply कर रहे हो आप चाहते हूं कि अभी से आप इसमें preparation कर पाऊ तो इसके बिसे पर आप अपना preparation जो है वह start कर सकते हो और जैसे इसके official notification आएगी उसके उपर भी मैं एक detail video बना दोंगी तो यह थी आज की वीडियो जिसमें कि मैंने आपको बताया रायस्थान forest guard and forester की exam patent selection process और यहां पर कैसे आप यहां पर अपनी SSOID बना सकते हो तो साही जान करी मैंने आपको इस वीडियो में बताएगा उमिद करती हूं कि आज की यह वीडियो आप लोगों को वीडियो हेलफू लगी होगी वीडियो हेलफू लगी है तो लाइक जरू से कर दीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बढ़े को अपने फ्रेंस के साथ जो लोग भी इसमें अप्लाई करने के लिए इसमें तो उन लोग के साथ इस वीडियो को जो शेर किजिए गामें दियो में नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई